की सांस रुख गई और सोचने लगा आज तो मेरा काम तमाम फिर उसने सामने कुछ सुखी हड़ियां पड़ी देखी तो वह आते हुए शेर के तरफ फीट करके बैठ गया और एक सुखी हड़ी को चूसने लगा और जोर-जोर से बोलने लगा वा शेर को खाने का मज़ा ही उसने सोचा ये मौका अच्छा है शेर को सारी कहानी बता देता शेर से दोस्ती हो जाएगी और उससे जान का खत्रा कम हो जाएगा वो पटा-पट शेर के पीछे भागा कुत्ते ने बंदर को जाते हुए देख लिया और समझ गया कि कोई लोचा है उधर बंदर ने शेर को सब बता दिया कि कैसे कुत्ते ने उसे बेवकूफ बनाया है शेर जोर से दहाडा चल मेरे साथ शेर कुत्ते की तरफ लपका कुत्ते ने शेर को आते देखा उसके उपर फिर जान का संकट आ गया मगर फिर हिम्मत कर कुता उसकी तरफ पीठ करके बैठ गया और जोर जोर से बोलने लगा, इस बंदर को भेजे एक घंटा हो गया साला एक शेर को फंसा कर नहीं ला सकता ये सुनते ही शेर ने बंदर को पठा